Hey guys, welcome back to our channel RoliFactsAndMotivational. आज इस video में हम 25 ऐसे amazing facts के बारे में चर्चा करेंगे जिसको शायद ही आपने कहीं पर सुना हो। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपको ये बता दें कि अगर आप channel पर हमारे नए हैं तो channel को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें, जिससे मेरे द्वारा पोस्ट किया हुआ हर video आप तक सबसे पहले पहुंचे और video को दोस्तों के साथ share भी जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर वन, देश की इकलौती ऐसी ट्रेन है जिसमें आप फ्री में सफर कर सकते हैं। जी हाँ, ये ट्रेन चलती है हिमाचल प्रदेश से पंजाब के बॉर्डर तक। अगर आप भाखड़ा नांगल डैम घूमने जाते हैं तो आप इस ट्रेन में फ्री में सफर कर सकते हैं। आपको सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि जहां रेलवे हमसे जो है ट्रेनों में सफर करने के लिए रिजर्वेशन करवाती है, पैसे लेती है, वहीं पर ये कैसी ट्रेन है जो हमको फ्री में सफर करा रही है। तो आइए आपको बताते हैं इस ट्रेन की क्या खासियत है। इस ट्रेन का मेन उद्देश्य ये है कि ये ट्रेन चाहती है कि आगे आने वाली पीढ़ी जो है वो ये जाने कि भाखड़ा नांगल डैम आखिर कैसे बना, कितनी मुश्किलों से उसका निर्माण हो पाया। जी हाँ, ये ट्रेन जो है 25 गांवों में पिछले 73 सालों से लोगों को फ्री में सफर करवा रही है। पहली बार इस ट्रेन को उन्नीस सौ उनचास में चलाया गया था और 25 गांवों के लगभग 300 लोग डेली इस ट्रेन से सफर कर रहे हैं, इस ट्रेन का आनंद ले रहे हैं और सबसे ज्यादा फायदा इसमें छात्रों को हो रहा है। फैक्ट नंबर टू, दक्षिण कोरिया की एक कंपनी है जिसने एक अनोखा मास्क बनाया है। जी हाँ, आप सुन रहे हैं कि एक कंपनी है जिसने एक अनोखा मास्क बनाया है। इस मास्क की ये खासियत है कि ये जो है हमारे मुंह को कवर ना करके ये सिर्फ नाक को कवर करती है, क्योंकि बहुत से लोगों को मास्क लगाने के बाद थोड़ी उलझन होती है, थोड़ी तबीयत उनकी खराब होने लगती है या फिर ऑक्सीजन का लेवल उन लोग का कम होने लगता है, जिसके कारण दक्षिण कोरिया की एक कंपनी ने इस मास्क को बनाया है। ये मास्क अपनी काफी सुर्खियां बटोर रहा है अपनी खासियत की वजह से। खाना खाते समय भी इस मास्क को हटाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा मुंह खुला रहता है। इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए इस कंपनी ने इस मास्क का निर्माण कराया किया है। इसको के एफ एट्टी का टैग मिला हुआ है, जिसमें के का मतलब है कोरियन और एफ को फिल्टर के लिए यूज किया गया है। इस कंपनी ने ये दावा किया है कि ये 0.33 माइक्रोन को जो है खत्म करता है, ये 80% वायरस को खत्म करता है। इसी वजह से इसको कोश्क नाम दिया गया है। ये मास्क आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल मिलेगा।
तो आइए अब नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने फैक्ट नंबर थ्री की तरफ। गुजरात का एक गांव है जहां पर लोगों को जीरो परसेंट पर लोन मिल रहा है। जी हाँ, टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक गांधीनगर इलाके के कलोल कस्बे का 21 वर्षीय एक युवक है अंकित, जो कि विदेश जाना चाहता है, अपने सपने को साकार करना चाहता है, लेकिन उसके पास पर्याप्त धन, पर्याप्त साधन न होने की वजह से वो विदेश जाने का सपना नहीं पूरा कर पा रहा है। ऐसे हालात में उसने एक ट्रस्ट से मदद मांगी। उस ट्रस्ट से मदद मांगने के बाद उसे एक हफ्ते के अंदर जो है पैसे इकट्ठे हो गए और उस पैसों की मदद से वो विदेश जा सका, अपने सपने को साकार कर सका। सपने के साकार हो जाने के बाद अंकित वहीं विदेश में सेटल हो गया, अमेरिका में रहने लगा। और सेटल होने के बाद उसने ये ठानी कि अब गुजरात के लोगों को मैं जीरो परसेंट के लोन पर विदेश आने की अनुमति दूंगा, विदेश आने दूंगा, क्योंकि ऐसे हालात में जिन युवक और युवतियों के पैसे न होने के कारण सपने नहीं साकार हो पाते, वो बाहर जाकर नहीं कुछ बड़ा कर पाते हैं, उनके लिए एक मुहिम का काम कर रही है अंकित की ये पहल। फैक्ट नंबर फोर, मात्र 16 सेकंड के लिए मास्क उतारने पर इतना भारी जुर्माना देना पड़ा। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। एक व्यक्ति है क्रिस्टोफर, ब्रिटेन के रहने वाले क्रिस्टोफर, जिन्होंने मात्र 16 सेकंड के लिए मास्क उतारा और उन्हें एक भारी भरकम जुर्माना भरना पड़ा। जी हाँ, वो शॉपिंग करने गए थे और शॉपिंग मॉल के अंदर मास्क लगाए रहने के कारण उन्हें जो है काफी दिक्कत हो रही थी, उनकी तबीयत थोड़ी बिगड़ रही थी, सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, जिस कारण वे सिर्फ 16 सेकंड के लिए उन्होंने अपना मास्क उतारा और उसी समय पुलिसकर्मी वहां आ गई और जिन लोगों ने मास्क नहीं पहना था उनके नाम नोट करके ले गई और उसी समय पर उन्हें नोटिस मिला कि उन्हें दस हजार का जुर्माना भरना है। और उन्होंने सिर्फ ये बताया कि वो मास्क लगाने में उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, वो मास्क लगाना चाहते हैं, बस थोड़ी देर के लिए उन्होंने मास्क निकाला था क्योंकि उन्हें थोड़ा सा खराब लग रहा था, थोड़ा उनकी तबीयत बिगड़ रही थी। और जुर्माना न भरने की स्थिति में उनका जुर्माना जो रकम थी वो हो गई ढाई लाख रुपए। फैक्ट नंबर फाइव, आखिर रेल की पटरियों में जंग क्यों नहीं लगता है? आइए जानते हैं। स्टील और मैग्लॉय को मिला करके रेल की पटरियां बनाई जाती हैं, जिन्हें मैग्नीज स्टील कहते हैं। इन्हीं कारण से लोहे में जो है ऑक्सीकरण नहीं हो पाता और रेल की पटरियों में जंग नहीं लगता, जो कि सालों सालों तक चलती हैं। फैक्ट नंबर सिक्स, आखिर हरे रंग से ही क्यों कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग को ढकते हैं लोग? आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि क्यों हरे रंग से कवर करते हैं, क्यों नहीं काले या सफेद या नीले कपड़े से ढकते हैं। तो इसकी वजह यह है कि लोगों का मानना है कि वहां पर उड़ रही धूल, मिट्टी, सीमेंट, बालू के कण दूसरे लोगों को परेशान करते हैं, दूसरों के घरों में जाकर गंदगी फैलाती हैं, लोगों को उससे बीमारियां होने का खतरा रहता है, जिस कारण हरे रंग से बिल्डिंग को ढक दिया जाता है और दूसरी वजह यह है कि हरा रंग थोड़े से ही प्रकाश पड़ने से रिफ्लेक्ट हो जाता है, जो कि अंधेरे में भी दिख जाता है। यही कारण है कि कंस्ट्रक्शन टाइम पर बिल्डिंगों को हरे कपड़े से ढका जाता है। फैक्ट नंबर सेवन, लाल बहादुर शास्त्री जब प्रधानमंत्री थे तब उनको एक कार खरीदनी थी। अपने परिवार के कहने पर उन्होंने फिएट कार खरीदी, लेकिन उस समय उनको अपनी कार खरीदने के लिए बैंक से लोन भी लेना पड़ा था, क्योंकि उस कार की कीमत उस समय थी बारह हजार रुपए और उनके अकाउंट में थे सिर्फ सात हजार रुपए। इसलिए पंजाब नेशनल बैंक से उनको पाँच हजार का लोन लेना पड़ा था और वो कार आज भी दिल्ली के शास्त्री मेमोरियल में अभी भी मौजूद है। फैक्ट नंबर एट, एक आयरिश महिला है जिसने एक अजीबो गरीब हरकत कर दी। जी हाँ, उसने अपने पति को ही सेल कर दिया। आपको सुनकर थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा और आप दंग भी हुए होंगे कि ऐसी कैसी हरकत की पति ने कि पत्नी को उसे सेल करना पड़ा। दरअसल पत्नी का कहना था कि उसका पति जो है बच्चों को छोड़ करके छुट्टी के टाइम पर वो फिशिंग के लिए चला गया बाहर। जी हाँ, उस महिला ने शिकायत दर्ज की है कि छुट्टियों के टाइम पर जबकि उसको घर पे रहना चाहिए था उसके पति को, वो बच्चों समेत पत्नी को भी घर पर छोड़कर फिशिंग के लिए बाहर चला गया। इसी बात से गुस्साई हुई उस महिला ने उसे सेल के लिस्ट में डाल दिया और ईबे की साइट पर उसे सेल कर दिया और उसने उसमें लिखा भी कि ये सैंतीस साल का युवक है जो शूटिंग और फिशिंग में माहिर है, ये बहुत ही नेक दिल इंसान है, बस इसे आप समय पर खाना और पानी देते रहें। फैक्ट नंबर नाइन, इंडोनेशिया एक ऐसे देशों में से एक देश है जहां पर सबसे छोटे लोग रहते हैं, यानी कि बौने रहते हैं। वहां पर एक वयस्क व्यक्ति की ऊंचाई जो है वो 5.2 इंच है। और वहीं पर दूसरी ओर नीदरलैंड एक ऐसा देश है जहां पर सबसे ऊंचे लोग रहते हैं, जिनका जहां औसत वयस्क की ऊंचाई जो है छह फीट है। फैक्ट नंबर टेन, दुनिया में एक ऐसी जगह भी है जहां पर समुद्र और रेगिस्तान एक साथ मिलते हैं। जी हाँ, ये जगह है नामीबिया के वेस्ट कोस्ट पे, जो एक रेगिस्तान है और ये पाँच करोड़ सालों से भी ज़्यादा पुराना रेगिस्तान है। फैक्ट नंबर इलेवन, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि महाराष्ट्र का एक ऐसा पक्षी है जिसका नाम है हरियल। ये अपना पाँव कभी भी जमीन पे नहीं रखता, ये सिर्फ ऊंचाइयों में उड़ा करता है और बैठने के लिए भी ऊंचे पेड़ों का सहारा लेता है। ये अपना घोंसला या तो पीपल के पेड़ में बनाता है या तो बरगद के पेड़ पर, और ये पक्षी हमेशा झुंड में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर बारह, पूरे विश्व में पीने के पानी की किल्लत से तो आप सभी वाकिफ हैं, लेकिन क्या आपको ये पता है कि एक ऐसा देश है जहां पर पीने के पानी की प्रचुर मात्रा उपलब्ध है? जी हाँ, वो देश है ब्राजील। ब्राजील में जल संसाधनों की उच्चतम मात्रा मौजूद है और वहां पर पानी का औसतन घनत्व जो है वो 8233 घन किलोमीटर है। फैक्ट नंबर तेरह, मेघालय की एक ऐसी नदी है जिसका नाम है उमंगोट। ये भारत की सबसे साफ नदी कही जाती है और आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस नदी में गंदगी फैलाने पर पांच हजार रुपए का जुर्माना भी लगता है। फैक्ट नंबर चौदह, बार्बी डॉल का पूरा नाम है बारबरा मिलिसेंट रॉबर्ट और ये जो है विलो विल्कॉन्सिन से हैं। और आपको बता दूं कि बार्बी डॉल जब पहली बार टॉय फेयर में गई थी, फेस्टिवल में गई थी, तो ये अपने काले और सफेद धारीदार स्विमिंग कॉस्ट्यूम में गई थी। फैक्ट नंबर पंद्रह, सुल्तान कोसेन सबसे लंबा जीवित रहने वाला व्यक्ति माना गया है। 2009 में सुल्तान कोसेन को गिनीज बुक के द्वारा आठ फीट से ज्यादा लंबे वाले व्यक्ति की श्रेणी में लाया गया है, उन्हें नवाजा गया है। फैक्ट नंबर सोलह, कटा हुआ ब्रेड सबसे पहले मिसौरी की एक बेकिंग कंपनी में सबसे पहले काटा गया था और वहीं पर बेचा भी गया था। ये तभी से एक आश्चर्य वाली बात बनी हुई है कि कटा हुआ bread. Fact number seventeen, four corner America का एकमात्र ऐसा स्थान है जहां पर आप एक साथ चार राज्यों में खड़े हो सकते हैं। जी हां, आप सही सुन रहे हैं। वो स्थान है यूटा, कोलोराडो, एरिजोना और New Mexico. Fact number 18, search engine Google का मूल नाम था बैकरब, इसको बाद में बदल करके गूगल कर दिया गया। फैक्ट नंबर 19, चमगादड़ एकमात्र ऐसे स्तनधारी हैं जो कि उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 20, पूरी पृथ्वी पर सबसे बड़ा जानवर के रूप में जाना जाता है ब्लू व्हेल, जिसका औसतन वजन जो है चालीस हजार पाउंड है। फैक्ट नंबर 21, ऑक्टोपस के तीन दिल होते हैं। फैक्ट नंबर 22, ध्रुवीय भालू की त्वचा जो है वो काली कलर की है, सफेद रंग की त्वचा वो प्रकाश में जब जाते हैं तब दर्शाते हैं। फैक्ट नंबर 23, दुनिया के सबसे घातक जानवरों में से माना जाता है मच्छर को। मच्छर जो है लोगों को सबसे ज्यादा मारते हैं, सबसे ज्यादा बीमार करते हैं। फैक्ट नंबर 24, राजकुमारी डायना और प्रिंस चार्ल्स की शादी को जो है लगभग 750 मिलियन लोगों ने देखा और जबकि दुख की बात तो ये है कि उनके अंतिम संस्कार को ढाई अरब लोगों ने ही देखा। फैक्ट नंबर 25, आपके शरीर में सबसे कठिन काम करने वाली मांसपेशी आपका दिल है और आपकी उंगलियों में कोई भी मांसपेशी नहीं होती है, उसका कार्य जो है आपके हाथों के द्वारा होता है।
आपको इन सारे facts में से कौन सा फैक्ट सबसे ज़्यादा पसंद आया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आप channel पर नए हैं तो channel को Subscribe भी करें, साथ में दोस्तों के साथ share भी ज़रूर करें। हम फिर मिलेंगे एक और नए इंटरेस्टिंग facts के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।